नमस्कार दोस्तों, दवा Review में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ के बारे में, जानेंगे कि डायबिटीज़ क्या है, डायबिटीज़ के लक्षण क्या हैं, डायबिटीज़ से बचने के तरीके और डायबिटीज़ के उपचार। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो शुरू करते हैं आज की दवा Review. डायबिटीज़ या मधुमेह। डायबिटीज़ एक मेटाबॉलिक बीमारी का समूह है जिसमें व्यक्ति के खून में ग्लूकोज, ब्लड शुगर का लेवल नॉर्मल से अधिक हो जाता है। ऐसा तब होता है जब शरीर में इंसुलिन ना बने या शरीर की कोशिकाएँ इंसुलिन के लिए ठीक से प्रतिक्रिया ना दें। जिन मरीजों का ब्लड शुगर सामान्य से अधिक होता है उन्हें अक्सर बार-बार पेशाब आना, ज़्यादा प्यास लगना, बार-बार भूख लगना, यह लक्षण अगर आपको शरीर में दिखाई दें तो आपको डायबिटीज़ हो सकती है। डायबिटीज़ को कंफर्म करने के लिए आप डायबिटीज़ का टेस्ट करा सकते हैं। यह बहुत ही सिंपल टेस्ट है। इसके दो तीन प्रकार के टेस्ट हैं। सबसे पहले फास्टिंग ग्लूकोज टेस्ट, यह खाली पेट होता है। यह टेस्ट सुबह बिना नाश्ते के आप करा सकते हैं। इसको, इसमें आप अपने ब्लड शुगर लेवल को जांच सकते हैं और आप पता लगा सकते हैं कि आपको डायबिटीज़ है या नहीं है। दूसरा है रैंडम ब्लड ग्लूकोज टेस्ट। इसमें आप खाना खाने के दो घंटे बाद खून की जांच करा के पता लगा सकते हैं कि आपको डायबिटीज़ है या नहीं है। इसके अलावा ए वन सी टेस्ट भी है। यह रैंडमली आपके ब्लड शुगर के उतार चढ़ाव को के बारे में पूरी जानकारी बता सकता है। सामान्य कंडीशन में जो व्यक्ति खाली पेट टेस्ट कराते हैं, नॉर्मल कंडीशन में उनका ब्लड शुगर लेवल होता है 72 टू 99 एम एल पर डी एल। यह इसका खाली पेट जो ग्लूकोज टेस्ट कराते हैं उसका नॉर्मल रेंज है। रैंडम ग्लूकोज टेस्ट कराते हैं उसकी जो वैल्यू है वह है 140 एम एल पर डी एल। इसकी ग्लूकोज मात्रा अगर 140 से कम है तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल नॉर्मल है और आपको डायबिटीज़ की कोई समस्या नहीं है। जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनमें रैंडम का जो ग्लूकोज लेवल है वह 180 एम एल पर डी एल से अधिक होता है और फास्टिंग में 126 एम एल पर डी एल से अधिक होता है। दोस्तों, इन जांचों के द्वारा आप जान सकते हैं कि आपको डायबिटीज़ है या नहीं है। तो जानते हैं कि डायबिटीज़ है क्या। जब हमारे शरीर में पेनक्रियाज में इंसुलिन का पहुंचना कम हो जाता है तो खून में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है और इस स्थिति को डायबिटीज़ कहते हैं।
इंसुलिन का काम शरीर में ग्लूकोज को कम करना या नॉर्मल करना इसका काम होता है। इसी हार्मोन की वजह से शरीर में शुगर की मात्रा नियंत्रित रहता है। डायबिटीज़ का असर शरीर के सभी अंगों पर पड़ता है। इसकी वजह से शरीर में कई बीमारियाँ भी घर कर जाती हैं। डायबिटीज़ के कारण शरीर में दर्द रहने लगता है, किडनी की समस्या, आँखी की आँखों की परेशानी, दिल कमज़ोर हो जाता है और दिल का दौरा पड़ने का खतरा भी रहता है। डायबिटीज़ मूलतः तीन प्रकार की होती हैं, type one diabetes, type two diabetes और gestational diabetes. Type one diabetes में शरीर में इंसुलिन नहीं बनता और डायबिटीज़ के लगभग 10 परसेंट पेशेंट इसी टाइप के होते हैं। इंसुलिन हमारे शरीर में बनना बंद हो जाता है, इसकी वजह से डायबिटीज़ होता है। Type two diabetes type two diabetes में शरीर में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन नहीं बन पाता और दुनिया में लगभग 90 परसेंट केसेस इसी टाइप के हैं। जेस्टेशनल डायबिटीज़, यह गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को हो जाती है। उचित व्यायाम, आहार, शरीर में वजन, इन सभी कंडीशंस की वजह से हो सकती है। गर्भावस्था के के दौरान डायबिटीज़ हो सकती है। इस पर आप नियंत्रण, खाने पीने में नियंत्रण, एक्सरसाइज, गर्भावस्था की डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। टाइप वन और टाइप टू डायबिटीज़ के लिए आप अलग अलग तरह की मेडिसिन प्रयोग कर सकते हैं। मधुमेह के जो कारण है वह मुख्यतः आजकल जो हमारी जीवन शैली है उसकी वजह से डायबिटीज़ बहुत अधिक बढ़ रही है। जैसे कि गतिशील जीवन शैली, अधिक मात्रा में जंक फ़ूड, घंटों तक लगातार बैठे रहना, प्रॉपर लाइफ स्टाइल ना होना, सामान्य से अधिक वजन होना, शारीरिक निष्क्रियता, इन सभी कंडीशंस की वजह से डायबिटीज़ के कुछ पेशेंट बढ़ रहे हैं। यह अनुवांशिक भी होती है। कुछ पेशेंट्स में अनुवांशिक डायबिटीज़ भी देखी गई है। अगर किसी के परिवार में उनके माता पिता को डायबिटीज़ है तो उन बच्चों को डायबिटीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो आप डायबिटीज़ से बच कैसे सकते हैं? डायबिटीज़ से बचने के लिए आप नियमित रूप से व्यायाम करें, अपनी जीवन शैली को प्रॉपर मैनेज करें, लगभग रोज़ 30 से 45 मिनट तक व्यायाम करें, संतुलित आहार लें, फल सब्जी का प्रॉपर प्रयोग करें और जंक फ़ूड से बचने की कोशिश करें, तभी आप अपने आप को डायबिटीज़ से बचा सकते हैं। डायबिटीज़ का इलाज डॉक्टर के द्वारा बहुत सारी मेडिसिन और बहुत सारी औषधियाँ मार्केट में अवेलेबल हैं। डॉक्टर की सलाह अनुसार आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। टाइप वन डायबिटीज़ में जहाँ पर इंसुलिन शरीर में नहीं बनता, आप इंसुलिन पंप, इंसुलिन का इंजेक्शन ले सकते हैं, पर इसका प्रयोग आप सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ही करें। टाइप टू डायबिटीज़ में बहुत सारी दवाइयाँ जैसे मेटफॉर्मिन, ग्लिमीप्राइड, इंसुलिन इंजेक्शन, इन सभी का भी आप प्रयोग कर सकते हैं और अपनी दिनचर्या और अपने खान पान को आप कंट्रोल करके भी डायबिटीज़ पर कंट्रोल कर सकते हैं। कुछ घरेलू नुस्खे आजमा कर भी आप अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल में रख सकते हैं। प्रयोग करें तो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल रहेगी। करेले का जूस बनाने के लिए आपको सबसे पहले जो सामग्री चाहिए वह करेला, चुटकी भर नमक, काली मिर्च, एक या दो नींबू का रस और इसको अच्छी तरह से आप करेले को धो लीजिए। उसके बाद उसको क्रश कर कर उसमें नमक और काली मिर्च मिलाइए और एक नींबू का रस उसमें मिलाइए और इसका आप दिन में दो बार प्रयोग करें। खाना खाने से पहले आप इसका प्रयोग करें तो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में रहेगी। इसी तरह आप अपने खान पान में दालचीनी, मेथी का प्रयोग कर भी अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। कुछ घरेलू नुस्खों को आजमा कर भी आप अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। जामुन का प्रयोग करके भी आप अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। धन्यवाद।